हेलो विद्यार्थियों, नमस्कार, अभिनंदन है। Hindi Sahitya का जो आगामी एग्ज़ाम है उसके लिए चलिए एक वीडियो अपलोड कर देते हैं एमसीक्यूज़ का। लाइव पर हम रोज़ाना आठ बजे मिलते हैं, वहाँ पर हम अलग-अलग सब्जेक्ट्स करते हैं, लेकिन आज आइए तो शुरू करते हैं jaishankar prasad, जो हमारा पहला अध्याय है Hindi Sahitya का, जिसमें इनके दो गीत हैं, एक है devsena ka geet और दूसरा है karneliya ka geet. इस चैप्टर को यहाँ पर पढ़ लेते हैं। पहला प्रश्न है, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई, में नीरवता शब्द पर किस भाव को आरोपित किया गया है? ऑप्शन है, एक है गहराई के भाव को, दो प्रेमी के भाव को, तीन मानवता के भाव को और चार है कोई विकल्प नहीं। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन तीन, मानवता के भाव को इसमें आरोपित किया गया है। अगला प्रश्न है, devsena ka geet के मूल भाव के लिए सबसे अधिक उपयुक्त शब्द या भाव क्या हो सकता है? devsena ka geet जीवन की निराशा का गीत है, प्रेम की व्यर्थता का गीत है, अनुभवों की कमी का गीत है, या फिर अपने जीवन का मूल्यांकन है। तो बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन चार, ये गीत जो है ये अपने जीवन का मूल्यांकन है, क्योंकि देवसेना इसमें अपने संपूर्ण जीवन के घटनाक्रम को, संपूर्ण जीवन को इसके बारे में यहाँ पर बताती है। तीसरा प्रश्न है, देवसेना मन की लाज गंवाकर क्या कहना चाह रही है? ऑप्शन एक है, अब मुझसे वेदना सही नहीं जा रही। अब ऑप्शन दो है, बेइज्जती अनुभव करना, प्रेम करने का पश्चाताप करना, या फिर मन पर काबू न होना। तो यहाँ पर देवसेना अपने मन की लाज को गंवा करके ये कह रही है कि अब मुझसे वेदना सही नहीं जा रही, मैंने बहुत दुख देखे हैं, मैंने जीवन भर तकलीफें देखी है, लेकिन अब मेरा अंतिम समय है। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन एक, अब मुझसे वेदना सही नहीं जाती। अगला प्रश्न है, लौटा लो यह अपनी थाती, इसमें थाती शब्द किस ओर संकेत कर रहा है? जुड़ा होना, धरोहर, धारण करना या फिर संपत्ति। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन दो, धरोहर। यानी प्रकृति से कह रही है कि अब ये आपकी धरोहर आप संभालिए, मैं अपने जीवन की अंतिम अवस्था में पहुंच चुकी हूँ, ये पुनः जो है आपकी थाती आपको सौंप करके, आपकी धरोहर आपको सौंप करके मैं अब अपने गंतव्य की ओर रवाना होती हूँ। पांचवा प्रश्न है कि जीवन में पाने की आशा से देवसेना ने क्या खो दिया था? धन, परिवार, जीवन की सारी कमाई या फिर बनाई हुई संपत्ति। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन तीन, जीवन की सारी कमाई उसने जीवन में कुछ पाने की आशा में खो दी थी। तो देवसेना ने स्कंदगुप्त को पाने के लिए अपने संपूर्ण जीवन जो है होम कर दिया था, उसके लिए इंतजार किया था। तो ये इसका कहने का मतलब था कि उसकी संपूर्ण जीवन की कमाई समाप्त हो गई। चढ़कर मेरे जीवन रथ पर प्रलय बढ़ रहा अपने पथ पर, इस पंक्ति में प्रलय से क्या अभिप्राय है? संघर्ष, आनंद, झंझावात या फिर प्रेम। तो यहाँ पर प्रलय का मतलब है संघर्ष, जीवन में उसके संघर्ष चलते रहे थे।
विहाग की तान के समय देवसेना किस अवस्था में थी? स्वप्निल श्रमिक स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, उनिंदी अवस्था में, या फिर सभी विकल्प सही है? तो इसका सही जवाब रहेगा सभी विकल्प सही हैं। देवसेना ने भ्रम में आकर जीवन में क्या किया था? झूठ बोला था, किसी को गलत समझ लिया था, विहाग की तान छेड़ना, या फिर जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाना। तो सही जवाब रहेगा ऑप्शन चार, जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटा दी। आ वेदना मिली विदाई पंक्ति में कवि की आह का क्या कारण है? जीवन के अंतिम काल में भी सुख का नहीं मिलना, सही तरह से विदा न कर अपमान करना, नींद न आने के कारण परेशानी, या फिर प्रेम में असफल रहना। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन एक, जीवन के अंतिम काल में भी सुख का नहीं मिलना, इसलिए यहाँ पर आह वेदना मिली विदाई का भाव प्रकट हुआ है। एंड दसवां प्रश्न है, स्कंदगुप्त किस विधा की रचना है? तो ये कहानी है, नाटक है, एकांकी है या संस्मरण है? तो ये एक नाटक है, jaishankar prasad का एक नाटक स्कंदगुप्त, जिसका मुख्य पात्र स्कंदगुप्त है और इसकी प्रेमिका का नाम है देवसेना। तो ये था हमारा एक छोटा सा वीडियो, हमने jaishankar prasad चैप्टर पर बनाया था और आपको आगे भी इसी प्रकार के वीडियोस मिलते रहेंगे। अगर आप इस वीडियो की PDF, हमारे सभी वीडियोस की PDF चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद।